अब तक मैंने आपको बताया D-BLOCK एलिमेंट क्या होते हैं और अब इस वीडियो में बात करने वाला हूं कि D-BLOCK एलिमेंट का जो साइज होता है वो लेफ्ट टू राइट चलने पर कैसे वेरी करता है और टॉप टू बॉटम चलने पर कैसे वेरी करता है। साथ ही इस वीडियो में मैं दो और इम्पोर्टेंट फिनोमिना की बात करूंगा, जिसका नाम होगा, पहले फिनोमिना का नाम होगा शील्डिंग इफेक्ट या फिर screening effect. दो नाम बताए मैंने, एक ही बात होती है, नाम अलग अलग है, काम एक ही है। दूसरा and most important for the point of view of exam, that is lanthanide contraction. अब क्या होते हैं ये फिनोमिना, बात करते हैं। सबसे पहले मैंने आप लोगों के लिए तीनों series, 3D series, 4D series and 5D series, ये 3D series है, ये 4D है और ये 5D है। तीनों ही सीरीज के मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पर एटॉमिक रेडियाई लिखी हुई है जो कि पिकोमीटर में गिवन है। जैसे स्कैंडियम का गिवन है, टाइटेनियम, सबका साइज मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। पहले जनरल ट्रेंड आप लोगों को पता होना चाहिए कि लेफ्ट टू राइट चलने पर साइज ऑफ एटम क्या होता है, डिक्रीज होता है। क्यों डिक्रीज होता है? क्योंकि न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होता जाता है। किसकी वजह से? प्रोटॉन की वजह से। यहाँ पर 21 प्रोटॉन होंगे, यहाँ पर 22 प्रोटॉन होंगे, यहाँ पर 23 होंगे, 24 होंगे, 25 होंगे, ऐसे। प्रोटॉन बढ़ने से क्या होता है, न्यूक्लियस पे चार्ज बढ़ता है। चार्ज बढ़ने से जो न्यूक्लियस है और आउटर मोस्ट सेल का जो इलेक्ट्रॉन होता है उसके बीच का अट्रैक्शन बढ़ता है, जिसकी वजह से साइज छोटा होता है। ठीक है, ये बात आप लोग 10th में, 11th में, पी ब्लॉक में आसानी से पढ़ते हो। लेकिन जरा चेक करते हैं क्या वाकई में ऐसा हो रहा है कि लेफ्ट टू राइट चलने पर साइज छोटा हो रहा है। देखते हैं, देखो 164 कम हुआ, कम हुआ, कम हुआ, कम हुआ, कम हुआ, यहाँ पर आके क्या हो गया भाई, साइज कांस्टेंट हो गया 125, 125। और यहाँ पर आके देखो कम होने की जगह पर क्या हो गया, ज्यादा हो गया, 128 and 137। Same in 4D series, ये 180 लिखा हुआ है, हम साफ से लिख देते हैं थोड़ा सा इसको। 180, 160 कम हुआ, कम हुआ, कम हुआ, कम हुआ, देखिए यहाँ पर आकर साइज क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया। और फिर साइज कम होने की जगह पर क्या होने लग रहा है, बढ़ने लग रहा है। Same in 5D series. तो अब यहाँ पर ऐसा क्यों हो रहा है? On moving left to right in D block, the size of element should decrease, but the size of few of last element remain constant and then size increase instead of decrease. What is the reason? And the reason is screening effect or shielding effect. क्या होता है देखिए, जैसे मैं स्कैंडियम का अगर कॉन्फ़िगरेशन लिखूंगा आप लोगों के लिए, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 3d1 and 4s2। Okay, ये हो गया कॉन्फ़िगरेशन स्कैंडियम का। अगर मैं शेल वाला कॉन्फ़िगरेशन लिखूंगा तो 2 8, 9, 1। ठीक है, हम जानते हैं डी ब्लॉक एलिमेंट में जो लास्ट इलेक्ट्रॉन होता है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन, वो लास्ट वाले शेल में ना जाकर लास्ट वाले से पहले वाले शेल में जाता है, जिसको हम बोलते हैं पेनल्टीमेट शेल। यहाँ पर कितने शेल हैं? 4 शेल हैं। देखिए, ये तो रहा न्यूक्लियस जिस पर पॉजिटिव चार्ज है, ये पहला शेल, दूसरा शेल, तीसरा शेल और चौथा शेल। ठीक है, अब यहाँ पर अभी आप देखो कि डी में थर्ड वाले में 9 इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, थर्ड वाले में 9 इलेक्ट्रॉन है और यहाँ पर 1 इलेक्ट्रॉन है। ठीक है, तो न्यूक्लियस क्या कर रहा है, इस इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच रहा है, करेक्ट, जिसकी वजह से साइज रेगुलेट होता है। अब टाइटेनियम की बात करोगे तो यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन और बढ़ेगा, ये इलेक्ट्रॉन भी तो इस इलेक्ट्रॉन को रिपेल कर रहे होंगे। ठीक है, न्यूक्लियस आउटर मोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन को खींच रहा है, लेकिन जो थर्ड वाले शेल के इलेक्ट्रॉन है वो फोर्थ वाले शेल के इलेक्ट्रॉन को क्या कर रहे हैं, रिपेल कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर रिपल्शन ज़्यादा डोमिनेट नहीं कर पाता है, अट्रैक्शन ही ज़्यादा डोमिनेट होता है। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन अभी इतने ज़्यादा नहीं है। लेकिन जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाते हैं, वैनेडियम की बात करोगे तो और इलेक्ट्रॉन बढ़ेगा, क्रोमियम की बात करोगे और इलेक्ट्रॉन बढ़ेगा, मैंगनीज की बात करोगे और इलेक्ट्रॉन बढ़ेगा, आयरन की बात करोगे और इलेक्ट्रॉन बढ़ेगा, कोबाल्ट की बात करोगे और इलेक्ट्रॉन बढ़ेंगे। अब जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे क्या होता है, न्यूक्लियस का अट्रैक्शन भी लग रहा है, न्यूक्लियस इस वाले इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच रहा है, लेकिन ये सब इलेक्ट्रॉन मिलके इसको क्या कर रहे हैं, रिपेल कर रहे हैं। अब यहाँ पर रिपल्शन क्या होने लगता है, हैवियर या डोमिनेट करने लगता है, जिसकी वजह से साइज यहाँ पर जो डिक्रीज हो रहा था अब वो डिक्रीज होना बंद हो गया। और इलेक्ट्रॉन बढ़े थर्ड वाले शेल में, निकल में, कॉपर में, कॉपर की बात करें, जिंक की बात करें, और इलेक्ट्रॉन बढ़ेंगे। अब क्या होगा, ये जो अट्रैक्शन लग रहा था अब ये अट्रैक्शन इस रिपल्शन से ओवरकम हो जाएगा। रिपल्शन ज़्यादा होगा, अट्रैक्शन कम होगा। रिपल्शन ज़्यादा होने की वजह से साइज क्या होगा भाई, ये तो इसको रिपेल कर रहा है, तो साइज छोटा होने की जगह पर क्या होने लगेगा, इंक्रीज होने लगेगा। और इसी फिनोमिना का नाम है शील्डिंग इफेक्ट और screening effect. आगे बात समझ में, काफी इजी फिनोमिना है, हम लिख भी सकते हैं। In cobalt, nickel, copper and zinc, the repulsion, electron electron repulsion is more than attraction of nucleus towards the valence electron. Due to this the size of element remain constant and then increase. और सिंपल वर्ड आपको लिखने हैं तो आप बस इतना लिख दीजिए, because of screening effect या because of shielding effect size remain constant and then increase. आप किसी भी सीरीज में देखोगे सभी सीरीज में यही बात हो रही होगी। तो ये तो बात हो गई, जब हम लेफ्ट टू राइट चलेंगे तो साइज कम होना चाहिए, कम होता भी है, लेकिन लास्ट में जाके कांस्टेंट हो जाता है और फिर कम होने की जगह पर क्या हो जाता है, ज़्यादा हो जाता है। अब हम देखेंगे कि सर टॉप टू बॉटम चलने पर साइज कैसे वेरी करता है। How the size of D block element varies on moving top to bottom in a group. Okay, तो हम जानते हैं टॉप टू बॉटम चलने पर साइज क्या होता है स्टूडेंट, इंक्रीज होता है। क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ शेल बढ़ते जाते हैं। यहाँ पर आप देखें तो 4 शेल हैं, यहाँ पर 5 हैं, यहाँ पर 6 होंगे और नीचे चलेंगे तो 7 शेल आ जाएंगे। जब शेल बढ़ते चलेंगे तो साइज डेफिनेटली बढ़ता हुआ चलेगा, ये जनरल ट्रेंड है। लेकिन जरा देखते हैं यहाँ पर ऐसा हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। यहाँ पर साइज 164, 164 से 180 हुआ, 180 से 184 हुआ, ठीक है सर, साइज बढ़ना चाहिए, बढ़ भी रहा है। यहाँ पर देखें 147, 160 एंड ये क्या हुआ, 160 से ज़्यादा होना चाहिए इसका साइज, लेकिन यहाँ तो साइज 159 नियरली सेम है, कोई बहुत बड़ा साइज में अंतर नहीं आया। 135, 135 से 146 इंक्रीज हुआ, लेकिन यहाँ पर देखिए साइज क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया। यहाँ पर देखें साइज, मतलब 3D series से 4D series पर चलने पर साइज इंक्रीज हो रहा है, लेकिन 4D और 5D series का अगर आप साइज देखोगे तो वो नियरली सेम है। एक ग्राफ भी आ रहा होगा, आप लोग ग्राफ के हेल्प से भी देख सकते हो। 3D series का और 4D series जो सीरीज है उसका जो साइज का गैप है वो काफी ज्यादा है, लेकिन 4D और 5D series का साइज देखो वो दोनों लाइनें सेम साथ में चल रही हैं, कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं है। तो सर ऐसा क्यों हो रहा है, ये हमको बात आप लोगों को समझानी है और इसका रीजन है lanthanide contraction. यही रीजन है lanthanide contraction, जिसकी वजह से 4D and 5D series का एटॉमिक साइज नियरली सेम रहता है। तो चलो बताते हैं क्या होता है lanthanide contraction. सबसे पहले आपको एटॉमिक नंबर की जानकारी होनी चाहिए। स्कैंडियम का एटॉमिक नंबर होता है 21, यूट्रियम का एटॉमिक नंबर होता है 39 एंड लैंथेनम का एटॉमिक नंबर होता है 57। ठीक है, एटॉमिक नंबर इक्वल होता है नंबर ऑफ प्रोटॉन के, ये बात आपको पता होना चाहिए। टाइटेनियम का 22 होता है, यहाँ पर 40 होगा, यहाँ पर कितना होना चाहिए, 57 के बाद में 58 आना चाहिए, लेकिन आप लोग जानते हो 58 से लेकर 71 तक के जो एलिमेंट हैं वो डी ब्लॉक में, सॉरी एफ ब्लॉक में रखे हुए हैं, जिनको हम लेंथेनॉइड सीरीज ही बोलते हैं। तो यहाँ पर जो एटॉमिक नंबर आता है वो 72 आता है, then 73 आता है, राइट। इस तरह से साइज। अब बात करते हैं लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन का। ये देखो जो साइज है वो डिपेंड करता है नंबर ऑफ प्रोटॉन पर। अगर जैसे जैसे नंबर ऑफ प्रोटॉन बढ़ते जाएंगे न्यूक्लियस पे चार्ज बढ़ता चलेगा, चार्ज बढ़ता चलेगा तो उसकी वजह से क्या होगा, साइज छोटा होना चाहिए, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक आने पर कितने प्रोटॉन बढ़े, देखिए 21 से लेकर 39 तक 18 प्रोटॉन बढ़े, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक आने पर भी 18 प्रोटॉन बढ़े, तो साइज खूब बढ़ा। यहाँ से आने पर साइज बढ़ा, 164 से 180 हुआ, 180 से 184 हुआ। लेकिन जरा यहाँ पर देखें हम, यहाँ पर एटॉमिक नंबर है 22, यहाँ पर है 40। यहाँ से यहाँ तक आने पर प्रोटॉन के नंबर 18 बढ़े हैं, लेकिन 40 से और 72 तक आने पर देखिए जरा 18 नहीं बढ़े हैं, अब 32 प्रोटॉन इंक्रीज हुए हैं। तो इसका रीजन क्या है, क्योंकि यहाँ पर 4f cell, 4f14, जो 14 प्रोटॉन है वो 4f cell बढ़ जाता है, 4f orbital बढ़ जाता है, जिसकी वजह से 14 प्रोटॉन एक्स्ट्रा बढ़ रहे हैं। अब जब 14 प्रोटॉन एक्स्ट्रा बढ़ेंगे तो जरा सोचो न्यूक्लियस पर चार्ज और ज्यादा हैवी हो जाएगा। जब न्यूक्लियस पे चार्ज और ज्यादा हैवी हो जाएगा तो जो साइज है जो कि बढ़ रहा था पहले, अब वो बढ़ेगा नहीं, वो नियरली कम होने लगेगा या नियरली सेम होने लगेगा। इसी फिनोमेना का नाम है lanthanoid contraction. The size of 4d series and 5d series remain same due to lanthanoid contraction because 14 proton increase in 4f orbital. This is the reason of that the size of 4d and 5d series remain same, right? कहीं भी आप देख सकते हो आसानी से। यहाँ से देखोगे वेनेडियम का एटॉमिक नंबर 23 होगा, नियोबियम का एटॉमिक नंबर 41 होगा, ये 73 है। 23 से 41, 18 प्रोटॉन इंक्रीज हो गए, लेकिन 41 से अगर आप 73 की बात करोगे तो 18 प्रोटॉन इंक्रीज नहीं हुए, यहाँ पर 32 प्रोटॉन इंक्रीज हो रहे हैं। अब जैसे जैसे प्रोटॉन बढ़ते चलेंगे साइज क्या होने लगेगा, छोटा होने लगेगा, और इसी फिनोमिना का नाम है lanthanoid contraction. I hope it's clear to you.